जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज मैं Facebook star monetization setup के बारे में डिटेल्स में बात करने वाले हैं। स्टार monetization setup कैसे किया जाता है और साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा पे आउट कैसे रिसीव किया जाता है, ये सारा प्रोसेस इस वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ। साथ ही साथ आपको प्रूफ भी दिखाने वाला हूँ कि जब आपका पेज setup हो जाता है तो आपको कितने दिन के अंदर पे आउट रिसीव होता है, अदरवाइज कोई पेमेंट आपको करता है तो आपका कैसे पेमेंट दिखता है, ये सारा आपको डिटेल्स आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। बस आपको वीडियो का लास्ट तक रुके रहना। आज मैं जो आपको पेज setup करने का तरीका बता रहा हूँ शायद ही आपको यूट्यूब पे देखने को मिल जाएगा। मैं स्टेप बाय स्टेप एक भी स्टेप मैं मिस करने वाला नहीं हूँ। आप देखिए, अगर आपको पसंद नहीं आता तो इसको डिसलाइक कर दीजिएगा, अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
आपको अपने फेसबुक पेज पर चले आना है। आने के बाद आपको टॉप में एक ऑप्शन दिख रहा होगा डैशबोर्ड का, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपका डैशबोर्ड ओपन हो गया। स्क्रॉल करके जब नीचे आओगे तो नीचे में एक ऑप्शन दिख रहा होगा पोस्ट, अबाउट, वीडियो, मोर। ये क्या हुआ, पेज का पूरा डिटेल्स आपको यहाँ से समझ में आ जाएगा। आप पोस्ट में चेक कर सकते हो, अबाउट इनका चेक कर सकते हो, इनका वीडियो चेक कर सकते हो। अगर आप मोर में जब जाओगे तो आपको एक रील्स का ऑप्शन आएगा। जब उसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो आपको बहुत सारा रील्स देखने को मिल रहा होगा। तो इस पेज पर मैंने बहुत सारा रील्स ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूं और इस पर व्यूज़ भी देख रहे होंगे अच्छा खासा आ रहा है। अभी आपको स्क्रॉल करके ऊपर चले जाना है। जाने के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा सी डैशबोर्ड, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी मेरा प्रोफेशनल डैशबोर्ड ओपन हो गया है। यहाँ पर देख रहे होंगे कि रीच मेरा 2.3K है और यहाँ पर नेट फॉलोअर जो दिखा रहा 12 28 दिन के अंदर मेरे पेज पर 12 लोग फॉलो किए हैं और 3 सेकेंड वीडियो जो दिख रहा है आपको 698 दिख रहा है। उसके जस्ट नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा next step, you are eligible to star earning with stars. यहाँ ये ऑप्शन सबको जल्दी नहीं मिलता है। आपको अभी monetization के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। ये हमारा monetization पेज है। नीचे में एक ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा not yet eligible, मतलब ये चार ऑप्शन के लिए मैं अभी एलिजिबल नहीं हूँ। सिर्फ मुझे स्टार्स setup के लिए ऑप्शन मिला हुआ है, मैं सिर्फ स्टार से कुछ पे आउट रिसीव कर पाऊँगा। तो मैं इस वीडियो में सिर्फ बात भी करने वाला हूँ कि स्टार्स को कैसे setup करें कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग पे आउट रिसीव कर पाए। तो अभी आपको क्या करना है, स्टार्स setup के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी आपका पेज इस तरह का ओपन हो जाएगा। होने के बाद अभी आप यहाँ रीड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। नीचे में एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा गेट स्टार्टेड, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। आपको टॉप में लिख रहा है सिलेक्ट your business info, यानी कि अगर कोई आपका बिजनेस है तो नीचे में ऑप्शन एक देखने को मिल रहा होगा ऐड न्यू बिजनेस इन्फो, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अदरवाइज आप इंडिविजुअल हैं, सोल प्रोपराइटर हैं या प्रोपराइटर हैं तो आपको नाम दिखेगा, उसको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है नेक्स्ट, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी आपको टॉप में दिख रहा है let start with the basic, मतलब आपका बेसिक डिटेल डालना, आपका नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, आप किस कंट्री से बिलोंग करते हैं, ये सारा चीज़ डालना है। डालने के बाद आपको नेक्स्ट करना है। अगेन आपसे पूछा जा रहा है इंटर बिजनेस इन्फो, तो यहाँ पर इंडिया कंट्री सिलेक्ट करना है, आपको प्रोपराइटर स्लिप सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन जो दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी यहाँ पर इंटर your info, मतलब आपका पूरा डिटेल डालना है, जैसे आपका नाम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका पिन कोड क्या है, आपका पैन पैन कार्ड नंबर क्या है, आपका एड्रेस क्या है, फ़ोन नंबर, ईमेल आईडी, जितना आपका पर्सनल डिटेल्स है वो सारा यहाँ पर फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे में एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा नेक्स्ट बटन, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। अभी आपको इस तरह पेज देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर दो ऑप्शन है, लिंक पे आउट मेथड, मतलब यहाँ पर आपको बैंक अपना लिंक करना है जिसमें आपको पे आउट को रिसीव करना है। तो बहुत ध्यान से देखना होगा। यहाँ पर दो ऑप्शन है, एक पेपल अकाउंट है, एक मैनुअल है। अगर आप पेपल अकाउंट यूज़ करते हैं तो उससे डायरेक्ट आप लिंक कर सकते हैं, अदरवाइज़ आपके पास नहीं है तो आप मैनुअल लिंक भी कर सकते हैं। जब मैनुअल पे क्लिक करोगे तो आपको ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा स्क्रीन पर। यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट करना है, उसके बाद अकाउंट होल्डर का नाम सेलेक्ट करना है, उसके बाद आपको स्विफ्ट कोड डालना है, उसके बाद बैंक नंबर डालना है। बट यहाँ पर क्वेश्चन उठता है कि आपको स्विफ्ट कोड मिलेगा कहाँ पर, तो मेरा सजेशन रहेगा कि आप जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक में जाइए, कोई ब्रांच में, अपने ब्रांच में नहीं जाना, कि उसी बैंक में जाइए, जाकर वहाँ पर फ्लोर मैनेजर या सर्विस मैनेजर से बोलिए सर मुझे स्विफ्ट कोड चाहिए, मेरा ब्रांच यहाँ पर है, मुझे नेट से या यूट्यूब से मुझे नहीं मिल पा रहा, तो प्लीज़ मुझे हेल्प कर दीजिए। तो वो आप लोगों को स्विफ्ट कोड प्रोवाइड कर देंगे। उसके बाद आप इस फॉर्म को फिलअप कीजिए। उसके बाद आपको लिंक पे आउट मेथड के ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपसे यहाँ पूछा जा रहा है कि ऐड your tax info, तो टैक्स इन्फो मतलब टैक्स इन्फॉर्मेशन, मतलब आपको कोई टैक्स का पेपर नहीं देना है। यहाँ पर सीधा से आपको नीचे जो ऐड टैक्स इन्फो दिख रहा है उसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अभी आपको ऑप्शन दिख रहा होगा कंटिन्यू, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी यहाँ पर देख रहे हैं ऊपर में टॉप में लिख रहा है गेट स्टार्टेड, तो यहाँ पर कुछ आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, सिर्फ आप क्वेश्चन को येस नो करना है। आपको टॉप में दिख रहा है वहाँ पर इंडिविजुअल मेरा सिलेक्ट किया हुआ। सेकंड ऑप्शन जो है उसमें मैंने नोट सेलेक्ट किया। थर्ड ऑप्शन जो है यहाँ पर भी आपको नो सेलेक्ट करना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपको यहाँ पर अपना कंट्री सेलेक्ट करना है, जिस कंट्री से बिलोंग करते हैं आपको उस कंट्री को सिलेक्ट करना है। तो टॉप में आपको ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको बहुत सारा कंट्री देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप जिस कंट्री से बिलोंग करते हैं, मैं यहाँ पर इंडिया से बिलोंग करता हूँ तो यहाँ इंडिया सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद नीचे जो नेक्स्ट बटन जो दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अगेन आपका यहाँ एड्रेस पूछा जा रहा है, तो आपका जो परमानेंट एड्रेस है वही यहाँ पर फिलअप करना है, जो आधार कार्ड में मेंशन है, तो उसको फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे में आपको नेक्स्ट बटन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपको अपना मेलिंग एड्रेस डालना है। मेलिंग एड्रेस मतलब ये हुआ कि जहाँ पर आप फेसबुक से कुछ मंगा सकते हैं या फेसबुक के द्वारा कुछ भेजा जाए तो आपको मिल सके। तो आपको जो करेंट एड्रेस है जहाँ पर आप रहते हैं, रेंट पर रहते हैं या आपका घर हो, तो ऊपर में टिक किया हुआ है same as a permanent address के ऊपर, तो उसको अनटिक करना है। अनटिक करने के बाद आप जहाँ पर रहते हो करेंट एड्रेस को फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद नीचे नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी यहाँ पर इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको 0% ऑफ सर्विस के ऊपर आपको टिक करना है, आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट बटन के ऊपर क्लिक करके आगे बढ़ना है। अब इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे में एक ऑप्शन आपको दिखेगा कंफर्म करने के लिए, तो उसमें आपको क्या करना है, कंफर्म करना है। तो यहाँ पर एक कंफर्म करने से पहले आपका सिग्नेचर बोलेगा, तो सिग्नेचर आपको कैप्स में आपका फुल नाम आपको डालना है। डालने के बाद आपको नेक्स्ट बटन जो ऑप्शन दिख रहा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपको स्क्रीन पर जो दिख रहा है यहाँ पर रिव्यू एंड सबमिट, मैंने पूरा फॉर्म फिलअप कर दिया है। इसमें अगर आपको चेक करना है तो चेक कर सकते हैं कि अगर कोई चेंजिंग करना चाहते हैं तो चेंज भी कर सकते हैं। तो मेरा इसमें कोई चेंजिंग नहीं करना है, तो मैं स्क्रॉल करके नीचे आया। नीचे में यहाँ पर सबमिट फॉर्म लिखा हुआ, तो मैं उसके ऊपर आपको क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद मेरा फॉर्म क्या होगा, सबमिट हो जाएगा। तो अभी आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा your tax information is complete. हमने जो भी फॉर्म फिलअप किया उसमें कोई एरर नहीं आया, हमारा फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट हो गया है और हमारा पे आउट के लिए भी setup रेडी हो चुका है। अभी आपको थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पर I want के ऊपर टिक करना है, उसके बाद डन जो दिख रहा है ऑप्शन उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके डन कर देना है। मैं आपको कुछ प्रूफ दिखाना चाहता हूँ कि मैं जिस दिन पेज अपना setup किया था, आफ्टर 1 वीक के बाद किसी ने मेरे रील्स के ऊपर स्टार सेंड किया हुआ, तो स्टार कितना रुपया का है तो मैं आपको पूरा डिटेल दिखाने वाला हूँ। अभी आपको डैशबोर्ड पर चले आना है। आने के बाद इस तरह का पेज ओपन हो जाएगा। स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा monetization, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। अभी आपको टॉप में दिख रहा होगा स्टार्स, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, क्लिक करके आगे बढ़ना है। आप यहाँ पर देख सकते हो कि मैंने जिस दिन पेज setup किया था उसका 1 वीक के बाद ही किसी ने पेमेंट किया और पेमेंट मैंने रिसीव कर लिया। जो मुझे प्रूफ आपको दिखाना था आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि किसी ने मुझे पेमेंट किया है 99 स्टार, जिसका वैल्यू होगा $0.99। हालांकि ये पेमेंट मैं अभी विड्रॉ नहीं कर पाऊंगा, ये $100 तक जब तक नहीं हो जाता तब तक मैं इसका विड्रॉ नहीं कर सकता। मुझे आपको प्रूफ दिखाना था, मैं आपको प्रूफ दिखा दिया कि बहुत लोग यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं लेकिन शॉर्टकट बना रहे हैं, पूरा डिटेल्स में वीडियो नहीं बनाते हैं।
आशा करता हूं कि ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूजफुल होगा। तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा।